तो आज एक हम कविता पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है दुखियारो की पीर हरुंगा। मम्मी मैंने ठान लिया है अब मैं पढ़ने जाऊंगा, पढ़ लिख कर दुनिया में अपना ऊंचा नाम कमाऊंगा। मुन्ना जाता मुन्नी जाती, सुबह शाम वह कविता गाती, जिसका भी संदेशा आता सबकी वह पढ़ती है पाती। तो इस कविता में जो बालक है वो अपनी मम्मी से कहता है कि माँ मैं अब पढ़ लिख कर अपना नाम दुनिया में कमाऊंगा। मुन्ना भी पढ़ने जाता है और मुन्नी भी जाती है। सुबह शाम वह एक कविता गाती है जिसका संदेशा हो वो सभी का संदेशा पढ़ पाती है।
यारों की पीर हरुंगा कविता की दो छंद। अब पढ़ते हैं तीसरा छंद। छोटी पढ़ती छोटा पढ़ता, मोती जैसे अक्षर गढ़ता, मुझे भी कापी कलम दिला दो, बस्ता और पुस्तकें दिला। पढ़ लिख कर मैं बनूंगा अफसर, हाल सुनूंगा जाकर घर घर। मैं सब अच्छे काम करूंगा, दुखियारों की पीर हरुंगा। सच्चे तन से सच्चे मन से, पूर्ण विनयी होकर तन मन से, आगे बढ़ता जाऊंगा, ऊंचा नाम कमाऊंगा। कवि का नाम है अनिल कुमार शर्मा। तो इस तीसरे पंक्ति में बालक कहता है, जैसे छोटा और छोटी पढ़ते हैं, साफ सुथरे अक्षर लिखते हैं, वैसे ही मुझे भी कॉपी कलम दिला दो, बस्ता और पुस्तकें दिला दो, मैं भी उनकी तरह पढ़ना और लिखना चाहता हूँ। पढ़ लिख कर बड़ा अफसर बनूंगा, घर घर जाकर सबकी तकलीफ़ें सुनूंगा, मुझसे जो बन पड़ेगा मैं वो करूँगा, सब अच्छे काम करूँगा, दुखियारों की पीड़ा हरुंगा। सच्चे तन मन से पूर्ण रूप से विनम्र होकर अपने तन मन से आगे बढ़ता जाऊंगा और ऊंचा नाम कमाऊंगा। शायद बच्चा बच्चों आप लोगों को ये कविता समझ आ गई होगी।
तो बच्चों अब हम पढ़ेंगे कुछ शब्दार्थ जो है ठान लिया है, पक्का इरादा कर लिया है। ऊंचा नाम देश के लिए अच्छे काम करने वालों लोगों में नाम। संदेशा समाचार, पाती चिट्ठी या पत्र। मोती जैसे साफ सुथरे या सुंदर देखने वाले। पीर यानी पीड़ा या फिर दुख। हरुंगा दूर करूंगा। सच्चा तन बलिष्ठ शरीर। सच्चा मन सबके लिए अच्छी भावना रखने वाला मन। आगे बढ़ना उन्नति करना या तरक्की करना। धन्यवाद।